hacking एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें किसी कंप्यूटर सिस्टम या नेटवर्क में अनधिकृत पहुंच प्राप्त करने के लिए तकनीकी कौशल का उपयोग किया जाता है। हैकर्स इस पहुंच का उपयोग विभिन्न उद्देश्यों के लिए कर सकते हैं, जैसे कि डेटा चोरी, सिस्टम को नुकसान पहुंचाना या सेवाओं को बाधित करना। hacking को अक्सर एक नकारात्मक गतिविधि के रूप में देखा जाता है, लेकिन इसका उपयोग अच्छे के लिए भी किया जा सकता है। उदाहरण के लिए, हैकर्स सिस्टम की सुरक्षा में कमियों को उजागर कर सकते हैं या नए सुरक्षा उपायों का विकास कर सकते हैं। hacking के कई अलग अलग प्रकार हैं, जिनमें शामिल है क्रैकिंग, एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें किसी सिस्टम के सुरक्षा उपायों को तोड़कर अनधिकृत पहुंच प्राप्त की जाती है। मेलवेयर हमले, एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें मालवेयर, एक प्रकार का हानिकारक सॉफ्टवेयर, का उपयोग किसी सिस्टम को संक्रमित करने और इसे नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। फिशिंग हमले, एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें उपयोगकर्ताओं को फिशिंग ईमेल या वेबसाइटों के माध्यम से धोखा देकर व्यक्तिगत जानकारी प्राप्त की जाती है। साइबर धोखाधड़ी, एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें किसी व्यक्ति या संगठन को वित्तीय नुकसान पहुंचाने के लिए कंप्यूटर प्रौद्योगिकियों का उपयोग किया जाता है। hacking एक जटिल और लगातार विकसित होती हुई गतिविधि है। हैकर्स लगातार नए तरीकों की खोज कर रहे हैं जिनसे वे सिस्टमों को भेद कर सकते हैं और उन पर हमला कर सकते हैं। hacking से बचने के लिए उपयोगकर्ताओं को निम्नलिखित सुरक्षा उपाय करने चाहिए। अपने सिस्टम और सॉफ्टवेयर को अद्यतित रखें। एक मजबूत पासवर्ड का उपयोग करें और इसे नियमित रूप से बदलें। अपने कंप्यूटर को वायरस और मेलवेयर से बचाने के लिए एंटीवायरस और एंटी मेलवेयर सॉफ्टवेयर का उपयोग करें। केवल विश्वसनीय स्रोतों से ईमेल और वेबसाइटों पर क्लिक करें। अपने व्यक्तिगत जानकारी को साझा करने से सावधान रहें।